देखिए फिबोनाची नंबर्स क्या होता है, ये होते हैं, इसमें दो नंबर्स फिक्स होते हैं 0 और 1। अब इन दो नंबर्स को जोड़ो कितना आएगा 1, उसको नीचे लिख दो। अब लास्ट के दो डिजिट को काउंट करना है आपको। देखो हमेशा ध्यान रखना, एक बार 0 और 1 का जोड़ आ गया, उसके बाद हर बार सिर्फ लास्ट के दो डिजिट्स को जोड़ना है, इन दो को, यानी 1 और 1 का जोड़ा है 2, ठीक है। और फिर लास्ट के दो, ये देख रहे हैं आप, 1 एंड 2 का जोड़ कितना है 3, फिर अगेन आखिरी के दो, 2 और 3 का जोड़ कितना है 5, 3 और 5 का जोड़ क्या है 8, 5 और 8 का जोड़ क्या है 13। यानी आपको फर्स्ट राउंड में 0 और 1 को जोड़ना है, उसके बाद हमेशा आखिर के दो डिजिट्स को ही जोड़ते जाना है। देखिए अब प्रोग्राम की एक ही लाइन समझते हैं, ये इसका प्रोग्राम है, ठीक है। x की वैल्यू 0, y की वैल्यू 1, और मैंने यूजर बोला भाई कहां तक आपको फिबोनाची नंबर चाहिए, यूजर ने कहा मेरे 5, तो ये यहां तक ही डिस्प्ले करेगा। यूजर ने बोला 2, तो यहां तक ही डिस्प्ले करेगा। आखिरी लिमिट कहां तक चाहिए वो यूजर से पूछ लिया अपन ने, और वो अपने इंटीजर में बदल के n में स्टोर कर दी। हम पहले चेक करेंगे कि यूजर ने नेगेटिव वैल्यू तो नहीं डाल दी। अगर n की वैल्यू नेगेटिव है तो स्क्रीन पे लिखाएगा sorry the number can not be negative, ठीक है जी। अगर वैल्यू 0 या अबव है, सपोज यूजर ने लिमिट डाला है 0, भाई मेरे को 0 तक आउटपुट चाहिए, तो हमने क्या किया प्रिंट x कर दिया। मान लीजिए n की वैल्यू 0 है तो ये 0 प्रिंट करके बाहर आ जाएगा। और अगर मान लीजिए यूजर ने बोला मेरे को 1 तक चाहिए आउटपुट, तो हमें 0 1 1 ही आउटपुट चाहिए, ठीक है। हमने यूजर से लिमिट मांगी, तो मान लेते हैं यूजर ने डाली 1, 1 n को मिला। क्या n negative है? नहीं। क्या n 0 है? नहीं। क्या 1 is greater than equal to 1? Yes. तो आपने क्या किया, देखो प्रिंट x और y, यानी क्या आउटपुट आएगा 0 1, ठीक है। अब z is x plus y कितना आएगा, 0 प्लस 1 का टोटल आएगा 1। क्या 1 is less than equal to 1? Yes. तो प्रिंट हो जाएगा z, यानी ये भी 1 आ गया कि लिमिट यूजर डालिए 1 तक, ठीक है। कि अब आपको y plus z का टोटल करना है, लेकिन आप फॉर्मूला लगा चुके हो x plus y, तो y की वैल्यू x को दे दो। हमेशा राइट हैंड साइड की वैल्यू लेफ्ट को मिलती है, ठीक है। z की वैल्यू y को दे दो, y की वैल्यू है 1, वो x को मिल जाएगी, x को जाएगा 1। फिर z की वैल्यू है 1, वो y को मिल जाएगा, y 1 रहेगा। X plus y 1 plus 1 होता है 2, क्या 2 1 से छोटा होता है? नहीं, तो बाहर आ जाएगा, तो आपका 0 1 1 डिस्प्ले हो गया। मान लेते हैं इस बार यूजर डाला सपोज 5, समझते क्या होता है, ठीक है। अब आपका लिमिट की 5 n में, क्या 5 0 से छोटा होता है? नहीं। क्या 5 0 के बराबर है? नहीं। क्या 5 1 से बड़ा है? हाँ जी। तो x और y display करके यहां तक तो फ्री हो जाओ, 0 1 तो डिस्प्ले हो गया, हमें कहां तक जाना है? 5 तक, ठीक है। Z is x plus y, z हो गया 1। क्या 1 5 से छोटा होता है? बिल्कुल, प्रिंट करो z, ये आपका 1 आ गया। Y की वैल्यू x को दे दो, y है 1, वो 1 चला जाएगा x में, x हो जाएगा 1। Z की वैल्यू 1 है, 1 जाएगा y के अंदर, y के अंदर 1 है ही। Z equal x plus y, 1 plus 1 हो जाएगा 2, कंट्रोल जाएगा ऊपर। ये while loop का जो लॉजिकल एक्सप्रेशन है उसको चेक करेगा, क्या 2 5 से छोटा होता है? हाँ जी। प्रिंट करो z, यानी 2 प्रिंट हो गया। अगेन अब हमको y plus z करना है, ठीक है। ये z है, ये y है, ठीक है। अब देखो y की वैल्यू x को दे दो, आप देख रहे हैं y की वैल्यू कितनी है 1।
Z की वैल्यू कितनी है 2, ठीक है, तो x के अंदर हो गया 1, y के अंदर चला गया 2, 1 + 2 हो गया 3, वो z में चला गया, ठीक है। क्या 3 5 से छोटा होता है? बिल्कुल। प्रिंट करो z, ये 3 हो गया, आप समझ रहे हैं। अब वापस y की वैल्यू x के 2 2, y है कितना 2, ठीक है, z में 3, 3 गया y के अंदर, 2 + 3 कितना होता है 5, क्या 5 is less than equal 5? Yes, print करो z, तो ये 5 प्रिंट हो गया। अब y की वैल्यू है 3, वो हो जाएगी x में, z के अंदर है 5, 5 जाएगा y के अंदर, 3 + 5 होता है 8, ये ऊपर जाएगा, क्या 8 5 से छोटा होता है? नहीं, तो बाहर आ जाएगा। तो आपका ये यहां तक डिस्प्ले हो गया। इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं अपन। इसको मैं कॉपी करता हूं, स्पाइडर आईडी में गया, यहाँ पे कंट्रोल we करके पेस्ट करता हूँ, इधर आउटपुट देखिएगा, रन करता हूँ उस प्रोग्राम को। ये पूछा लिमिट डालो, मैं डाला 5, सपोज 0 1 1, देखना लास्ट के 2 डिजिट को ऐड करता जा रहा है ना 5 तक। फिर रन किया, मैं डालता हूँ 100, ये लास्ट के 2 डिजिट जोड़ते जाएंगे तो आपका ये 89 तक फिबोनाची नंबर आ गया, क्योंकि आपने 100 लिमिट डाली थी।